एक और बड़ी खबर रायपुर से है, जहाँ बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस का सोशल मीडिया अभियान है। 15 मार्च तक प्रशिक्षण दिया जाएगा। कांग्रेस मुख्यालय में बनाया जाएगा कंट्रोल रूम। वहीं कंट्रोल रूम से कांग्रेस के बड़े नेता सीधे संपर्क में रहेंगे, तो वहीं सोशल मीडिया में विभाग की टीम अलग से काम करेगी। प्रदेश से लेकर जिले और बूथ स्तर तक ये प्रभारी बनाए जाएंगे। मेरी सहयोगी सुप्रिया पांडे लगातार हमारे साथ बनी हुई है। सुप्रिया, कंट्रोल रूम से कांग्रेस के बड़े नेता सीधे संपर्क में रहेंगे, इसको लेकर क्या ज्यादा जानकारी आपके पास?
जी देखिए, Chhattisgarh में कांग्रेस को अब तीन साल ऑलमोस्ट हो चुके हैं और अब दो साल ही बचे हैं, तो ऐसे में फिर कांग्रेस जो मिशन 2023 है उसकी तैयारी में जुट गई है। तो अब ये फैसला कांग्रेस ने लिया है कि अब सोशल मीडिया के जरिए भी वो भाजपा को घेरेगी। तो इसके लिए नए स्तर पर नए सिरे से सोशल मीडिया के माध्यम से ही प्रभारी और नए प्रभारियों की नियुक्तियां की जाएगी जो सिर्फ सोशल मीडिया का जिम्मा संभालेंगे और कांग्रेस मुख्यालय में भी जो है केंद्र बनाए जाएंगे। और इसके अलावा इस केंद्र के माध्यम से जो बड़े नेता है वो भी जुड़ेंगे, भाजपा को घेरने की रणनीति बनेगी। सोशल मीडिया के माध्यम से जो हैशटैग्स वायरल होते हैं वो भी वायरल किए जाएंगे। इसके अलावा बीजेपी जिस तरीके से कांग्रेस को घेरती आ रही है यहाँ पर, उसी तरीके से कांग्रेस भी केंद्र की योजनाओं को लेकर के जो बातें हैं वो बताएगी। और इसके अलावा कांग्रेस ये बताएगी कि बीजेपी किस तरीके से काम करे, क्योंकि अगर हम प्रदेश सरकार की बात करें तो वो हमेशा से ही केंद्र की सरकार पर आरोप लगाते हैं, तो वही आरोप सोशल मीडिया के माध्यम से भी लगाए जाएंगे।
देखिए, ये जो नई अब बनाया जा रहा है अब जो सोशल मीडिया पर, तो इसको लेकर 2023 के चुनाव से जोड़ सकें तो ये क्या कितना कारगर होगा 2023 के चुनाव को लेकर, क्योंकि बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस जो है ये पूरा सोशल मीडिया में विभाग की टीम ला रही है।
जी बिल्कुल, कांग्रेस पूरी टीम ला रही है और ये काफ़ी कारगर होगा, क्योंकि आपको बता दूं कि चुनाव के समय में ही जो वीडियोस अलग-अलग बनाए जाते हैं सोशल मीडिया में वो वायरल होते हैं, चाहे बीजेपी की बात करें या कांग्रेस की बात करें। अगर हम मिशन 2018 की बात करें, जब 18 में चुनाव हुए थे कांग्रेस के, तब उन्होंने भी दोनों ही पार्टियों ने एक दूसरे के विरुद्ध सोशल मीडिया के माध्यम से भी बहस छिड़ी थी और उसके बाद उन्होंने एक दूसरे के विरुद्ध वीडियो भी बनाए थे। तो अब जो लड़ाई है वो और तेज होगी, क्योंकि सोशल मीडिया में कांग्रेस ने एक अलग से टीम, कांग्रेस एक अलग से टीम बिठाएगी और उस इसके भाजपा के जो विरुद्ध है अभियान चलेगा कि किस तरीके से भाजपा यहाँ पर पंद्रह सालों में क्या-क्या काम नहीं किए भाजपा ने, ये तमाम जो बातें हैं वो सोशल मीडिया के माध्यम से कांग्रेस करेगी और इसका जो लाभ है वो कांग्रेस को जरूर मिलेगा, क्योंकि सोशल मीडिया भी यूजर्स बहुत ज्यादा हो चुके हैं।
जी।
कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनके घर पर टीवी नहीं है, उनके पास भी मोबाइल रहता है, तो इस वजह से ये जो अभियान है वो तेज कर दिया जाएगा कुछ दिनों में।
बहुत बहुत शुक्रिया सुप्रिया हमें तमाम जानकारी देने के लिए।